नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. दोस्तों, आज मैं बात करूंगा तो स्टॉक मार्केट की बात करूंगा। स्टॉक मार्केट में तेजी से उछाल आई है, लेकिन क्या इसका फायदा आम आदमी को हुआ है या नहीं? क्या छोटे निवेशकों को, को ये फायदा हुआ है या नहीं? क्योंकि यही कहा जा रहा है इस वक्त, जितने भी दरबारी अर्थशास्त्री हैं, जितना भी गोदी मीडिया है, जो भी पिंक पेपर के पंडित होते हैं जो इकोनॉमिक पेपर में लिखते हैं, वो यही कह रहे हैं कि देखिए किस तेज़ी से आम जनता ने स्टॉक मार्केट में भाग लिया और उनको बहुत सारा फ़ायदा हुआ है। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर आप देखें कि स्टॉक मार्केट में उछाल तो बहुत तेज़ी से आई है। <clears throat> अगर मैं आपने मार्च 2020 में सेंसेक्स में सौ रुपये लगाए होते, सौ रुपये मार्च 2020 में, तो अगस्त 2021 में जाकर ये 220 रुपये हो चुका होता। आप देखिए 2.2 टाइम्स, बहुत सारा फायदा आपको होता। हाँ, हम कह सकते हैं सिर्फ अमीरों को ही इसका फायदा हुआ होगा, ज़्यादातर जैसे स्टॉक मार्केट में होता है, लेकिन इस वक्त अर्थशास्त्री कह रहे हैं नहीं, <coughs> आम छोटे निवेशकों को भी इसका बहुत सारा फायदा हुआ है। और इसको हमें बताने के लिए वो कहते हैं कि देखिए तीन चीज़ें हैं। सबसे बड़ी बात है कि आप देखिए किस तेज़ी से डीमैट अकाउंट, डीमैट अकाउंट मतलब जिस अकाउंट से आप स्टॉक मार्केट में निवेश कर सकते हैं, किस तेज़ी से डीमैट अकाउंट खुले हैं। साथ में रिटेल पार्टिसिपेशन जिसको कहा जाता है, मतलब छोटे निवेशकों की इंडिविजुअल का पार्टिसिपेशन एक्सचेंज और स्टॉक मार्केट में खरीद फरोख्त में बहुत ज़्यादा बढ़ा है। और तीसरा है पारिवारिक जो बचत होता है, जो हम सब करते हैं, जो बैंक में डालते हैं, कभी हम तो कोई सोना खरीद लेता है, कोई कहीं पे निवेश कर देता है, इसका एक बड़ा धीरे धीरे जो प्रोपोर्शन है, एक हिस्सा अब स्टॉक मार्केट में जा रहा है। ये सारा हम इसका हम हिसाब लगाते हैं। सबसे पहले तो हम डीमैट अकाउंट का नंबर देखते हैं। मैं सारा अपने फ़ोन पे मैंने लगा रखा है ताकि मैं आपको सही सही बता सकूँ। 2020, 19-20 में मार्च में जाकर 5 करोड़ डीमैट अकाउंट हमारे देश में थे और 2021 के मई तक ये 7 करोड़ के आसपास हो गए थे, यानी कि 38% का ये आप कह सकते हैं बढ़त है, बहुत तेज़ी से <clears throat> ये बढ़ा है। लेकिन ये जो 6.9 करोड़ है, ये हमारे देश की आबादी की तुलना में कितना है? लगभग 5% है ना। 6.9 करोड़ मतलब हमारी आबादी का ये लगभग 5% है। तो हम इसका कंपेयर करते हैं कि बैंक अकाउंट हमारे देश में कितने लोगों के पास है। 5% के पास है डीमैट अकाउंट, बैंक अकाउंट 80% से भी ज्यादा लोगों के पास, 80% से भी ज्यादा लोगों के। फिर भी क्या किया जाता है, हमारी जितने भी अर्थनीति है, जितना भी हमारा अर्थ आर्थिक नीतियाँ है, वो सब स्टॉक मार्केट के लिए किया गया है। टैक्स कम है, सब कुछ वहाँ पर कम है, बैंक में इंटरेस्ट रेट कम है। यही मैं कंपैरिजन आपको फिर से बताता हूँ कि अगर 2020 के मार्च में आपने बैंक में जो है स्टॉक मार्केट में सौ रुपये डाले होते तो मैंने आपको बताया कि वो दो सौ बीस रुपये हो जाता। अगर वही पैसा आप फिक्स डिपॉजिट में भी रख लेते दो साल वाला, तो अब तक वो एक सौ छह रुपये हुआ होता। एक सौ छह रुपये मतलब आप देखिए कि कितना ज़्यादा फायदा स्टॉक मार्केट वालों को मिलता है, क्योंकि उसी तरीके से हमारे देश की आर्थिक नीतियां तैयार किए गए हैं, आज नहीं बहुत सालों से। टैक्स कम है और इंटरेस्ट रेट तो आप जानते हैं कि कितना कम आजकल मिलता है। अच्छा, एक आंकड़ा दिया जाता है कि रिटेल शेयर मार्केट टर्नओवर का। मार्केट टर्नओवर का मतलब होता है कुल खरीद फरोख्त जो एक्सचेंज में होता है स्टॉक मार्केट का, वो कितना है। अब 2019-20 में लगभग उनतालीस प्रतिशत, दो हज़ार उन्नीस बीस में उनतालीस प्रतिशत जो खरीद फरोख्त होता था वो रिटेल यानी इंडिविजुअल छोटे निवेशकों का होता था। उसके तुलना में 2020-21 में वो 45% हो गया, जो कि बहुत बड़ा बढ़त आप एक तरीके से कह सकते हैं। ठीक है, छः प्रतिशत का बढ़त जो है हुआ है, 45% पे पहुंच चुका है। इसका मतलब अभी खरीद फरोख्त जो एक्सचेंज में हो रहा है उसका एक बड़ा हिस्सा जो रिटेल पार्टिसिपेंट है, यानी कि छोटा निवेशक है, इंडिविजुअल है, उसके पास है। इसका मतलब तो ये भी होना चाहिए कि जो छोटा निवेशक है उस, उस उसके पास जो कंपनियां हैं उसके कुल मूल्य का ज़्यादा हिस्सा होना चाहिए। अब हम देखते हैं कि वो कितना सही है। 2001 में अगर मैं सारे जितने स्टॉक मार्केट में कंपनियां हैं उनका जो कुल मूल्य है वो अगर मैं मान लूँ सौ रुपये था, तो 2001 में उसका 18% यानी कि 18 रुपये, 18% जो था वो रिटेल छोटे निवेशकों के हाथ में था। 2020 दिसंबर में आते आते वो गिर के 9% पे आ गया, यानी कुल कंपनियों का जो मूल्य है उसका हिस्सा छोटे निवेशक इंडिविजुअल के हाथ में जो है वो आधा हो गया है। आप देखिए खरीद फरोख्त यानी ट्रेडिंग वो ज़्यादा हो रहा है, लेकिन होल्डिंग जिसको कहते हैं ओनरशिप वो घट गया है। इससे लगता है कि जब वॉल्यूम ज़्यादा होता है, ट्रेड का वॉल्यूम ज़्यादा होता है, खरीद फरोख्त का वॉल्यूम ज़्यादा होता है, लेकिन होल्डिंग घट जाता है, इसका मतलब है सट्टा चल रहा है, जुआ चल रहा है, लोग सट्टा खेल रहे हैं स्टॉक मार्केट में। और ये बहुत खतरनाक है छोटे निवेशक के लिए, क्योंकि थोड़ा सा भी स्टॉक मार्केट गिरा तो वो बहुत बुरी तरह से इसमें झुलस सकते हैं, तो इससे बचना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, एक और चीज़ जैसे कहा गया कि स्टॉक मार्केट में जो कुल हमारे देश में बचत है, हाउस होल्ड सेविंग, जो घरेलू बचत है, उसका कितना हिस्सा स्टॉक मार्केट, और इसमें डिबेंचर का भी एक पार्ट आता है, लेकिन मैं उसको ले लेता हूँ लगभग। तो भारत में इस वक्त वो बढ़ा है, लगभग साढ़े तीन प्रतिशत होता था, वो बढ़ के चार दशमलव आठ पाँच प्रतिशत के आसपास गया है। उसका मैं तुलना करता हूं यूएसए के साथ। यूएसए में कितना जाता है घरेलू बचत का स्टॉक मार्केट में? साढ़े छत्तीस प्रतिशत, यानी सात गुने गुना से भी ज़्यादा यूएस में स्टॉक मार्केट में लोगों का पैसा जाता है। इसका मतलब है यूएस में ज़्यादा लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं और उसका लाभ भी उठाते हैं। हमारे देश में साफ है कि स्टॉक मार्केट का जो बूम है, जो बढ़त है, वो सिर्फ ऊपर के पाँच प्रतिशत पर पास ही जाता है। यही है इस हफ्ते का इकोनॉमी का हिसाब किताब।